Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम बात करेंगे Gantt chart. So Gantt chart kya hota hai, इसका यूज़ क्या होता है, ये सब हम देखेंगे इस वीडियो में, राइट। सो Gantt chart क्या है, ये क्या चार्ट है, एक हॉरिजॉन्टल चार्ट है जिसमें कि हम एक्टिविटीज़ को डिस्प्ले करते हैं अगेंस्ट टाइम। ठीक है, एक्टिविटीज़ को डिस्प्ले किया जाता है अगेंस्ट टाइम। फॉर एग्जांपल यहाँ पे रफली एक चार्ट बना के शो किया गया है कि बाई एक्सिस जो रहेगी, बाई एक्सिस पे एक्टिविटीज़ रहेंगी या कह लो कि आपके टास्क रहेंगे, और एक्स एक्सिस पे टाइम ड्यूरेशन रहेगी, टाइम लाइन रहेगी। ठीक है, तो यहाँ पे नंबर ऑफ़ एक्टिविटीज़ रहेंगी, ये एक्टिविटी फॉर फलाना ठिकाना जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो सारी, और एक्स एक्सिस पे उसका टाइम ड्यूरेशन कि कौन सी एक्टिविटी कब से शुरू हो रही है, कब ख़त्म हो रही है, है ना। सो Gantt chart हेल्प करते हैं हमारी एक प्रॉपर प्लानिंग बनाने में किसी भी प्रोजेक्ट को लेके। और ये कैसा दिखता है मैं थोड़ा सा दिखा देती हूँ आपको। वेट, आप देख सकते हो यहाँ पे एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा डायग्राम, और जिसके थ्रू आप समझ सकते हो कि Gantt chart किस तरीके का दिखता है। ठीक है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन दे रखा है और यहाँ पे एक्टिविटीज़ दे रखी हैं, टास्क दे रखे हैं। प्लानिंग को कित कब से कब तक का टाइम लग गया, रिसर्च कब से कब तक का टाइम लिया रिसर्च ने, डिज़ाइन में कब से कब तक का टाइम लगा। तो आप Gantt chart की हेल्प से ये देख पाते हो अच्छे से कि कोई भी एक्टिविटी है उसने कितना टाइम लिया, वो कब शुरू हुई, कब ख़त्म हुई। तो एक अच्छे से आप पूरे प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस नोट नोट कर सकते हो काफ़ी इजीली, और आप अपनी प्लानिंग को एनालाइज कर सकते हो आसानी से, राइट। सो ये होता है हमारा Gantt chart, right. I hope आपको समझ में आया होगा। और इस तरह के और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और साथ ही वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, और टेलीग्राम telegram ग्रुप को या चैनल को या इंस्टाग्राम पे हमें ज्वाइन करके अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हो। Thank you and have a good day.